नमस्कार, lead India Publishers Association के सवाल आपके सेशन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। बहुत सारे सवाल पूछे गए हैं, काफ़ी दिनों से मैं कोशिश कर रही थी कि सभी सवालों के जवाब दूं, लेकिन फिर भी आज मैं कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चंस के साथ आई हूं और बाकी को हम अगले सेशन में लेंगे। अभी पहला सवाल जो ले रही हूँ वो है आशुतोष मिश्रा जी का। इन्होंने कहा है कि मैं बैचलर्स इन mass communication कर रहा हूँ, क्या इसके बाद मुझे कोई लाइसेंस मिलेगा? क्या मैं youtube channel चला सकता हूँ? क्या मैं camera से किसी को भी कवर कर सकता हूँ? वहाँ जब पूछा जाए कि आपके पास हमें कवर करने का क्या अधिकार है तो मैं क्या जवाब दूंगा? इन्होंने तो बहुत सारे क्वेश्चन पूछ लिए हैं, पढ़ाई से लेके लास्ट कवरेज तक। खैर, मैं जवाब देने की कोशिश करती हूँ। जितने भी पत्रकारिता की पढ़ाई है, पढ़ाई एक सामान्य पढ़ाई होती है हर तरह की, चाहे पत्रकारिता हो या दूसरी हो, उसमें कोई लाइसेंस नहीं मिलता। तो ऐसे ही mass communication करने के बाद आपको लाइसेंस नहीं, डिग्री मिलेगी और उस डिग्री के आधार पर आप किसी भी पत्रकारिता संस्थान, चाहे वो टीवी हो चाहे वो अखबार हो, यहाँ पर जाकर आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा गवर्नमेंट सेक्टर में भी पीआरओज़ की जॉब निकलती है जहाँ mass communication मांगा जाता है, वहाँ भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा एक अलग से विधा चलती है, वो है डिजिटल प्लेटफॉर्म। यानी अगर आप कहीं नौकरी ना करना चाहें तो आप खुद का अपना व्यवसाय स्टार्ट कर सकते हैं और वो है youtube channel के थ्रू या फिर वेबसाइट के थ्रू, न्यूज़ वेब पोर्टल के साथ। इसको चलाने के लिए आपके पास में जो है पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, आपको एडिटिंग आनी चाहिए, आपके पास स्टूडियो होना चाहिए, आपके पास mic id, कवरेज रिपोर्टर, ये सब होने आवश्यक हैं। अगर आपके पास ये बहुत अच्छे लेवल पे है, बड़े लेवल पर है, अच्छी बात है, नहीं तो स्मॉल लेवल पर भी आप इसको कर सकते हैं, खाली एक mic id के साथ, और आप खुद भी इसको कर सकते हैं। आपका दूसरा सवाल था कि क्या आप कवरेज कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, सामान्य नागरिक की तरह, लेकिन आप पत्रकार की तरह नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपके पास कहीं से भी रजिस्टर्ड मीडिया द्वारा दिया गया कोई I card नहीं होगा प्रेस का। इसके लिए आप हमारे पिछले वीडियोस देखिएगा, उसमें काफ़ी विस्तार से जानकारी दी गई है एमएसएमई के बारे में, पत्रकारिता के बारे में, youtube channel चलाने के बारे में। इसके बाद आपने अगला क्वेश्चन किया है कि क्या आप जो है, अगर आपसे कोई पूछे कि आप क्यों कवर कर रहे हैं, किस तरह कवर कर रहे हैं, तो आप क्या जवाब देंगे? जवाब साधारण है कि भारत के सभी नागरिकों को जो है एक अधिकार मिला हुआ है उन्नीस एक का के अंतर्गत वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। तो हम अपना जो है जितने भी स्टूडेंट हैं, यूट्यूबर्स हैं या फिर पत्रकारिता के स्टूडेंट हैं, ये लोग जाते हैं फील्ड में और उनसे इंटरव्यूज़ वगैरह कंडक्ट कर सकते हैं। तो ऐसी कोई बात नहीं है, अगर आप कानून के दायरे में रहकर काम करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। प्रोफेशनली चलाएंगे तो उसके बारे में हम आपको अलग से आप हमें कॉल कर सकते हैं, मैं पूरी जानकारी आपको दिलवाने की कोशिश करूँगी।
जवाब थोड़ा लंबा हो गया था क्योंकि क्वेश्चन भी काफ़ी लंबा था। अभी भी बहुत सारी चीज़ें अनकवर्ड रह गई हैं, आप कॉल करके मुझसे पूछ लीजिएगा, मैं आपको ज़रूर समझाने की कोशिश करूँगी। अगला क्वेश्चन ले रहे हैं, ऑल टाइम हिट हैं, ये कई बार सवाल पूछते हैं, मुझे याद है। इन्होंने पूछा है, news channel के लेटर पैड पर RTI लगा सकते हैं क्या? वैसे इसमें कहीं ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं दिया गया है कि आप RTI को क्या, किस पेपर पर देंगे या किस पेपर पर नहीं देंगे। वैसे साधारण प्रैक्टिस है कि इस पर एक सादे पेज पे एप्लीकेशन लिख कर देते हैं, लेकिन अगर आप अपने लेटर हेड पे लिख कर RTI लगाना चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं होता है। अगला क्वेश्चन जो जिन्होंने पूछा है वो बंगाली में उनका नाम है, मैं पढ़ नहीं पाती हूँ बंगाली, लेकिन क्वेश्चन हिंदी में है। क्वेश्चन है कि टेन प्लस टू के बाद क्या journalist बन सकते हैं? West Bengal में गवर्नमेंट कॉलेज कहाँ कहाँ है? देखिए, टेन प्लस टू जो है एक एजुकेशन क्राइटेरिया है। अगर आप पत्रकारिता की पढ़ाई करना चाहते हैं तो पत्रकारिता की पढ़ाई ग्रेजुएशन से शुरू होती है, बीए से, तो आपको टेन प्लस प्लस टू करना ही पड़ेगा, यानी बारहवीं पास करेंगे, उसके बाद आप ग्रेजुएशन में एंड आप एडमिशन लेंगे और वहाँ पढ़ाई करेंगे। उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएशन कर सकते हैं या फिर डिप्लोमा कर सकते हैं या फिर बहुत तरह के टेक्निकल कोर्स हैं, मल्टीमीडिया कोर्सेज हैं, वो कर सकते हैं। दूसरा आपने पूछा है कि, कि कोई गवर्नमेंट कॉलेज West Bengal में है क्या, तो ऐसे बता पाना तो मुश्किल है, लेकिन आपको मैं थोड़ा समझा देती हूँ कि आप गूगल पे सर्च कीजिएगा, जो आपके यहाँ पे यूनिवर्सिटी होती है, विश्वविद्यालय जो होते हैं, वो कई कॉलेजेस में इंट्रोड्यूस करते हैं mass communication के कोर्स, और हर कॉलेज में हो ऐसा ज़रूरी नहीं। तो आपको एक बार खुद से पता करना पड़ेगा गूगल पर कि आपके एरिया में कौन सा कॉलेज है। पर्टिकुलरली आप अपने शहर में सर्च कर लीजिए कौन सा कॉलेज है और उसके अंदर mass communication है या नहीं है, ये आपको खुद पता करना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है, न्यूज़ शारदा ये पूछ रहे हैं, क्या हम हमारे अखबार के नाम के आगे mic id में 24 फोर इंटू सेवन लगा सकते हैं? जैसे अखबार का नाम भारत है तो क्या mic id पर भारत 24 फोर इंटू सेवन लिख सकते हैं? आ, फिर से वही बात है कि इसमें ऐसा कोई क्राइटेरिया है ही नहीं कि आप जो है ये कर सकते हैं ये नहीं कर सकते हैं। हाँ, पत्रकारिता के उसूलों के बारे में सेल्फ रेगुलराइजेशन है, वो आपको क्या करना है क्या नहीं करना है वो सब चलता है। यहाँ पे जैसे मेरा सुझाव है कि आप घालमेल मत कीजिए। अखबार यानी कि प्रिंट मीडिया, प्रिंट यानी कि लिखित दस्तावेज़ जिसको पाठक अपनी सुविधा से पढ़ता है, अपने हिसाब से पढ़ता है, अपनी मनपसंद खबर को चुनकर पढ़ता है, वो रिटर्न होता है। तो वो 24 फोर इंटू सेवन का कॉन्सेप्ट नहीं होता, उसमें वही होता है, पीरियोडिसिटी होती है, पर्टिकुलर डेली होगा, वीकली होगा या फिर मंथली होगा, तो वो एक अलग चीज़ हो गई। लेकिन mic id अगर आपको यूज़ करना है तो इसका मतलब कि आप पहुँचे डिजिटल प्लेटफॉर्म पे, यानी आपके अखबार के नाम से कोई आपका वेब पोर्टल है या डिजिटल प्लेटफॉर्म है, तो उसके लिए आप 24 फोर इंटू सेवन लिख सकते हैं। तो आप अपने माइक पे वन साइड अखबार का लगा लीजिए और वन साइड आप अपना चैनल का नाम लगा लीजिए जिसमें आप 24 फोर इंटू सेवन लिख सकते हैं। बाकी कानून के दायरे में रह के कुछ भी करें तो सब कुछ संभव है, सब कर सकते हैं। कानून से बाहर जाने पर तो सब प्रतिबंध लगे होते हैं।
तो ये कुछ सवाल थे, आशा करती हूँ आपको इनके जवाब पसंद आए होंगे या फिर आपके सवालों का मैं सही जवाब दे सकी होंगी। अगर आपका कोई और क्वेश्चन है, आप और भी कुछ विस्तार से जानना चाहते हैं तो आप हमें पर्सनली फ़ोन भी कर सकते हैं और हमारे कमेंट बॉक्स में आप लिख कर भी पूछ सकते हैं, ताकि बाकी लोगों को भी जो है इसमें आंसर से सुविधा मिल सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।